दोस्तों जहन में ऐसा सवाल आया कि क्यों ना कूलर और पंखेर करने के बिजनस के बारे में आपको बताया जाए तो चलिए आज आपको इसी के बारे में बताएंगे कि कैसे आप इस बिजनस को शुरू कर सकते हैं लेकिन उससे पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो अन तक देखेगा पसंदाए तो लाइक कीजिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाईए और हाँ देखिए कि कैसे कूलर पंखे मरमत करने के बिजनस से आप बन सकते हैं एक अच्छे खासे बिजनसमें और अपनी लागत के हिसाब से इसमें आप पैसा लगा के कमा पाई करना शुरू कर सकते हैं देखिए गर्मियों में रहत देने वाले इलेक्ट्रोनिक फैन कूलर की बिक्री और रिपेरिंग का बिसनस आप कर सकते हैं गाउं में बिजली के वोल्टेज में घट भड़ होने के कारण वहां के बिजली के इस्तिमाल होने वाले इन उपकर काम भी बहुत आता है, रिपेरिंग का काम असानी से करके आप अच्छा खाजा मुनाफध कमा सकते हैं ऽबसे पहले करना होगा यह काम यदि आप बिजली के उपकरनों की मरमत का काम शिरू करना चाते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको इसकाम की ट्रेंग लीन होगी, जडि पहले से ट्रेणिंग लिए हुए हैं और काम करने का अनुभव है तब तो ठीक हैं वरना आपको ट्रेणिंग लेने ही पड़ेगी अब आप ये पूछेंगे कि ये ट्रेणिंग कहां और कैसे मिलेगी, इसमें कितने पैसे खर्च होंगे ट्रेनिंग लेने के दो तरीके हैं यदि आप सक्षम हैं तो आप ITI संस्थानों में बिजली की ट्रेनिंग ले सकते हैं इसके अलावा अनेक प्राइवेट ट्रेनिंग देने वाले संस्थानों में भी इस तरह की ट्रेनिंग लेकर बिस्नस शिरूप किया जा सकता है ट्रेनिंग और अनुभव इस तरह से लें यदि आप ट्रेनिंग के लिए पैसे खर्श करने में सक्षम नहीं है तो आपको अपने नजदीक के कस्वे में किसी बिजली की दुकान में काम सीखने के लिए नौकरी करनी होगी यदि आपको कोई नौकरी देने के लिए तैयार ना हो तो फिर बिजली दुकान पर काम कर रहे एक्सपर्ट मिस्तरी के समक्षफरी में सहाइक बनने की पेशकर्श करनी चाहिए इससे आपको उस एक्सपर्ट के साथ रहे कर काम सीखने का मौका मिल जाएगा जब काम पूरी तरह से सीख जाएं तो जिन से काम सीखा है उनका पूरा सम्मान करें और उनसे आश्रिवाद लेकर अपने गाउं में बिजनस शुरू करने महिशा को पश्ट रूप से बता दें इससे वो आपकी इमानदारे से खुश होकर आपको खुशी-खुशी विदा कर देंगे और भविश्य में कोई समस्या आने पर वो आपकी मदद भी करेंगे बीना ट्रेनिंग के बिजली का काम करना जान को जोखिम में डालना होता है जरा सी चूक आपकी जान ले सकती है इसलिए पैसा कमाने के लिए इतना बड़ा जोखिम न उठाए छोटे मुटे काम कर लेने से कोई इलेक्ट्रिशन नहीं बन जाता इसलिए कभी भी अपने आपको बहुत बड़ा इलेक्ट्रिशन ना समझे जहां पर cooler repairing के साथ cool, पंखा और electronic मुसामान बेचने काभी काम कर सकते है एक बार आपको लोग cooler और पंखी की repairing का काम करते हुई गाओं के लोग देखें तो चान लेंगे कि यहाँ repairing होती है और जिसको भी repairing कराने की जरूरत हो भी तो वो आपके पास आ जाएगा कुछ लोग आपको अपने घर पर भी रिपेरिंग के लिए बुला सकते हैं, इसके लिए भी आपको तयार रहना होगा. बिजनस को चलाने की टेप्स आपको ये बिजनस अच्छे तरीके से और लंबे समय तक चलाना है तो आपको अपने ग्राकों के साथ अपना अच्छा विवार करना होगा रिपेरिंग का काम भी अच्छी तरह से करना होगा शुरू शुरू में ग्राकों की भावना को ध्यान में रखना होगा इसके लिए कूलर या पंक्खे के रिपेरिंग को कम से कम पैसे में करना होगा इसे लोगों को आपके प्रती विश्वास बढ़ जाएगा यदि आप शुरू में अधिक पैसे लेंगे तो लोगों के मन में यही आएगा कि उनका कूलर या पंका उतना खराब नहीं था जितना आप बता रहे हैं वो ये भी सोच सकते हैं कि अपने बिजनस के लिए बढ़ा चला कर दुकानदार बता रहा है इससे अच्छा तो यही होगा कि शेर जाकर बनवा ले जब आपके द्वारा बताएगे और रिपेरिंग के खर्चे बाजार में कम होंगे तो आपका विश्वास बढ़ जाएगा और जादा हुए तो आपके बिजनस को चटका लग सकता है यह बिजनस पूरी तरह से विश्वास और मौथ पब्लिसिटी पर निर्फर करता है क्योंकि गाउं का एरिया बहुत चोटा होता है और सभी लोग एक डूसरे को जानते भी हैं आपको गाउं में किसी तरह की गुटबाजी जातिवादी चर्चाओं में नहीं फसना है वरना आपके बिजनस को नुकसान हो सकता है आपको तो प्रोफेशनल की तरह बिहेव करना है एक बार आपकी दुकान का गाउं में विश्वास बन जाएगा तो आपको बिजनस की दिक्कत नहीं होगी इसके बाद जिससे जो कहेंगे वो आपकी बात माल लेगा तो चरी आपकी गर्मियों का इंतिजाम तो हमने कर लिया आपको करना है अपने बिजनस का इंतिजाम और हम तो यही चाते हैं कि आपका बिजनस अच्छे से फले फूले, आपको किसी चीज की कोई कमी ना है, लेकिन याद रखिए साथी साथ सेहत का भी जरूर खयाल रखेगा, क्योंकि गरोना बहुत जादा फैल रहा है, तो आपको अपना और अपने परिवार का खयाल रखना है मुझे विदा दीचिये, नमस्कार, ओकी क्रेडिट, बिजनस ओके है,